हलो एंड वेल्कम टो माई योथीू चाइनल सो आज का मारा टॉपिक होगा टाइप्स ओव ब्रेस्ट मिल्क सो बेसिकली होता क्या है कि ब्रेस्ट मिल्क जो होता है वो अलग-अलग कंसिस्टेंसिक्स में आता है ताकि जो आपका बेबी की fulfillment need है वो पूरी हो सकी ठीक है the composition of the breast milk varies at different stages in the postnatal period यानि कि जो breast milk की composition है वो change होते रहते है अलग-अलग stages पे जो की होता है postnatal period में और यह क्यों होता है आखिर तो यह होता है to fulfill the need of the baby ताकि जो भी baby की needs है वो properly fulfill हो सकी तो सबसे पहले इसका type है cholesterol तो भी cholesterol जैसे आप लोगों ने सुना होगा पीला काढ़ा दूद यह वही होता है so first three days after delivery यह कब होता है यह during first three days होता है delivery के consistency होती है इसके thick और yellow यह yellow color के thick milk होता है और यह less in quantity होता है क्योंकि baby के appetite उतना ज्यादा नहीं होता है so यह less in quantity होता है और इसमें क्या होता है main so main it contains more antibiotic protein and fat soluble vitamins इसमें जादतर amount of antibiotics होते हैं, protein होते हैं और fat soluble vitamins होते हैं जो के हमारा है A, D, E और K vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K इसमें more quantity में पाया जाता है उसके बाद हमारा आता है transitional milk तो यह होता है follows the cholesterol and secret during the first two weeks यह cholesterol के होने के बाद आता है मन्तब follows the cholesterol cholesterol के बाद आता है और यह secret होता है दो हफतों के लिए तीन दिन के बाद जो दो हफते हैं उनमें transitional milk secret होता है it has more fat and sugar content यह इसमें sugar और fat content जादा होता है then compared to protein and vitamins next हमारा आता है mature milk तो mature milk उसके बाद होता है secret हमारे transitional milk के बाद और यह 10-12 days के लिए अप्रोक्स होता है ठीक है यह more watery होता है and contain all the nutrients जैसे कि इसमें more fat and sugar था last हमारा जो cholesterol था उसमें protein और vitamins जादा थे तो इसमें सारे nutrients होता है और यह जैसे कि cholesterol थिक था तो यह watery होता है then आते है हमारा next है four milk तो starting of regular breast feeding इसके mature milk के बाद हमारा आता है four milk four milk क्या होता है जब एक regular breast feeding start हो जाती है तब हमारा four milk secret होता है more watery to satisfy the baby's thirst जो बेबी की thirst होती है उसको satisfy करने की वज़े से ज्यादा watery होता है content इसका contain more protein, sugar, vitamin and minerals इसमें protein, sugar, vitamin और minerals ज्यादा होते हैं next हमारा आता है hind milk so secreted towards end of the regular breast feeding जैसे हमारा four milk था अभी यह होता है starting of the regular breast feeding तो यह होता है हमारा end of the regular breast feeding यह और यह एक ही time पे हमारे मतलब की four milk और hind milk एक ही time पे secret होता है बट डोनों मतलब यह रेगुलर ब्रस्ट फीदिंग के टाइम पर होता है बट यह स्टार्टिंग और यह एड़ दी एंड ओफ द रेगुलर ब्रस्ट फीदिंग होता है अगर इसमें शुगर, मिनेरल, वाइटमिल ज़ादा थे तो इसमें फैट और एनरजी ज़ादा होता है बोथ फोर मिल्क और हाइन मिल्क इसेंशिल फॉर बेबी क्योंकि यह वाटरी ज़ादा है यह बेबी की थर्स्ट को फुल्फिल कर सकता है तो यह जो हमारा है, इसमें उतना ज़ादा है यह वाटरी कंटेंट नहीं होता है और यह बेबी की नुट्रिशनल ग्रोथ के लिए भी काफी ज़रूरी होता है विकास हमें फैट और एनरजी कंटेंट ज़ादा है नेक्स हमारी बात आती है कि इनिसीएशन टाइमिंग क्या होने चाहिए ब्रेस्ट फीडिंग इनिसीएट कबसे कराने चाहिए तो नॉर्मल वजाइनल डेलिवरी यानि एन्वीडी में हम लोग 30 मिनट बाद ब्रेस्ट फीडिंग क्यों इनिसीएट कर सकते हैं इसी के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई हूँ तो प्लीज लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपना कमेंट प्लीज करके बताईएगा थैंक यू